आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, एक अस्पताल hospital के एक रोगी को प्रतिदिन सात सेंटीमीटर व्यास वाले बेलनाकार कटोरे में सूप दिया जाता है। यदि यह कटोरा सूप से कितना चार सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरा जाता है तो इस अस्पताल में 250 रोगियों के लिए प्रतिदिन कितना सूप तैयार किया जाता है, यह हमें ज्ञात करना है। तो हमें क्या कहा जा रहा है दोस्तों, एक बेलनाकार कटोरा है जिसका व्यास हमें दिया गया है, तो उसका व्यास दिया गया है। तो हम देखिए दोस्तों, इस प्रकार से बेलनाकार कटोरा है, इसका व्यास दिया गया है, इसका हमें व्यास कितना दिया है, ये है चार सेंटी, सात सेंटीमीटर, इसका व्यास है सात सेंटीमीटर। तो दोस्तों हमें कहा जा रहा है कि इस बेलनाकार पात्र में कुछ ऊंचाई तक सूप भरा जा रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सूप इस तरह से इसमें भरा हुआ होगा पात्र में, तो उसकी ऊंचाई हमें दी गई है कि पूरे बर्तन में, ये कटोरे में सूप भरा हुआ है, उसकी ऊंचाई है चार सेंटीमीटर। इतनी ऊंचाई, पूरी ऊंचाई तक नहीं, सिर्फ चार सेंटीमीटर तक सूप भरा है। तो उसकी ऊंचाई के लिए लेते हैं एच, ये दिया गया है चार सेंटीमीटर तक सूप भरा हुआ है। तो हमें इसका आयतन निकालना है, मतलब एक, एक कटोरे में कितना सूप आएगा एक व्यक्ति के लिए, उसके हिसाब से हम ढाई सौ लोगों के लिए हम सूप तैयार करना है, उसका मात्रा। तो दोस्तों यहाँ से कटोरे का व्यास कितना है, तो कटोरे का व्यास, कटोरे का व्यास है सात सेंटीमीटर। तो कटोरे की त्रिज्या आर, तो कटोरे, कटोरे की त्रिज्या, कटोरे की त्रिज्या क्या हो जाएगी दोस्तों, व्यास बटा दो। तो आर का मान कितना आ जाएगा, व्यास कितना है इसका सात बटा दो, यानी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर या सात बटा दो सेंटीमीटर। और इसमें कितनी ऊंचाई तक के सूप भरा जाता है, तो चूंकि चार सेंटीमीटर, इसमें चार सेंटीमीटर की ऊंचाई तक ही, ऊंचाई तक सूप भरा जाता है, सूप भरा जाता है। अब यदि इसमें इतने, उतने ऊंचाई तक सूप भरा जाता है तो इसका मान लेते हैं एच बराबर चार सेंटीमीटर। तो अब हमारे सूप का आयतन, एक बर्तन में सूप का आयतन, तो यहाँ से हल करते हैं। चूंकि एक रोगी को दिए जाने वाले, एक रोगी को दिए जाने वाले, दिए जाने वाले सूप का आयतन, सूप का आयतन, तो यहाँ से हल करेंगे क्या हो जाएगा, ये हमारा पाई गुणा आर का वर्ग गुणा एच, यही हो जाएगा। हल करते हैं, मान कितना आ रहा है, ये हो जाएगा बाईस बटा सात गुणा आर का मान कितना है, सात बटा दो गुणा सात बटा दो, वर्ग है इसलिए एच का मान है चार, तो सात से सात कट गया, चार एकम चार, चार दो एकम दो दो दूनी चार, यहाँ से दो से भी दो कट गया, तो क्या आ रहा है दोस्तों, बाईस गुणा सात, सात दूनी चौदह, हासिल आया एक, और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर, एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर सूप प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक रोगी को दिया जाता है। तो यहाँ कितने रोगी हैं, तो चूंकि अस्पताल में 250 रोगियों के लिए सूप बनाया जाता है, इसलिए तो चूंकि अब यहाँ से चूंकि एक रोगी के लिए सूप, एक रोगी को दिए जाने वाले सूप, जाने वाले सूप का आयतन, सूप का आयतन कितना है दोस्तों, यह एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर, एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर। तो इसलिए क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ से 250, कितना 250 रोगियों को दिए जाने वाला सूप को दिए जाने वाला सूप का आयतन, माना सूप का आयतन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा गुणा हो जाएगा एक व्यक्ति से 250 का, तो एक व्यक्ति को जितना दिया जा रहा है एक सौ चौवन गुणा ढाई सौ कितना आएगा इसे हल करने पे दोस्तों, ये आ रहा है वन गुणा ढाई सौ, अड़तीस हजार पाँच सौ घन सेंटीमीटर, कितना अड़तीस हजार पाँच सौ घन सेंटीमीटर, मतलब इतना सेंटीमीटर घन सेंटीमीटर अड़तीस हजार पाँच सौ घन सेंटीमीटर सूप बनाया जाएगा ढाई सौ रोगियों के लिए। धन्यवाद दोस्तों।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।